मैंने अमेजन के ऐप को ओपन कर लिया है और मैं यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट है वो सिलेक्ट करता हूँ और जैसे यहाँ पे मैं debit card emi से उस प्रोडक्ट को परचेज करना चाहूँगा तो वहाँ पे कुछ इश्यू बताया जाता है कार्ड का, जबकि मैं यहाँ पे बैंक की तरफ से एलिजिबल हूँ। तो ये वाली प्रॉब्लम है वो काफ़ी लोगों को आज के टाइम में हो रही है, उनकी debit card emi नहीं हो रही है। तो इसका क्या सॉल्यूशन है, कैसे आप debit card emi ले सकते हैं, तो मैं पूरा प्रोसेस मैं आपको लाइव बताने वाला हूँ। तो आप वीडियो को एंड तक देखिए और आपने अभी तक हमारे चैनल वी आई एडवाइस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो गाइस मैं आपको एग्जांपल के लिए यहाँ पे सिर्फ बता रहा हूँ, एक मोबाइल है ओप्पो का एफ सेवनटीन प्रो, इस पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं डाउन में स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पे बाय नाउ का ऑप्शंस मिल जाता है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। और debit card पर ईएमआई लेने के लिए आपको यहाँ पे सबसे डाउन में स्क्रॉल करना है, आपको ईएमआई का ऑप्शंस मिल जाता है। और जो भी आप अपना कार्ड सेव करते हो वहाँ पे भी आपको यहाँ पे ईएमआई का ऑप्शंस मिल जाता है अगर आप बैंक की तरफ से एलिजिबल हैं तो। लेकिन मैं यहाँ पे आपको कार्ड एंटर करके बताने वाला हूँ ताकि आपको जो प्रॉब्लम है वो आपकी भी सॉल्व हो सके और आप debit card emi पर, ईजी ईएमआई पर आप अपने मन चाहे प्रोडक्ट को ऑर्डर कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपनी कार्ड की डिटेल एंटर करता हूँ और देखते हैं क्या प्रॉब्लम यहाँ पे शो होती है। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे डिटेल है वो पूरी अपने कार्ड की एंटर कर ली है। यहाँ पे आपको डिटेल हाइड मिलेगी, सिक्योरिटी पर्पज़ से मैंने इसको हाइड कर लिया है। और उसके बाद जैसे ही मैं ऐड योर कार्ड पर क्लिक करता हूँ तो थोड़ा प्रोसेस यहाँ पे लेगा। उसके बाद कुछ प्रॉब्लम यहाँ पे शो करती है। आप देख सकते हैं there was a problem, added card is not EMI eligible, please add another eligible card, view list of eligible bank. अगर आप debit card से ईएमआई करने जाएंगे तो आपके सामने ये वाली प्रॉब्लम है वो फेस होगी। तो गाइस मैंने जो कार्ड एंटर किया है वो debit card emi के लिए एलिजिबल है, वो भी मैं आपको प्रूफ बता देता हूँ। तो मैं मैसेज पर आ गया हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और यहाँ पे पूरा मैसेज है, congratulation your eligible loan limit for making online offline purchase on EMI। यहाँ पे मुझे लगभग एट्टी थाउजेंड की लिमिट मिली है, जबकि मैं इस लिमिट के ज़रिए अपने debit card से प्रोडक्ट परचेस करने जाता हूँ तो मेरे सामने ये प्रॉब्लम फेस हो जाती है। यहाँ पे कार्ड का इश्यू बताया जाता है और मेरी जो debit card emi है उसको नहीं किया जाता है। तो गाइस ये वाली प्रॉब्लम है वो लगभग अभी के टाइम में सभी लोगों को है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा जो आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं debit card emi पर, तो अभी के टाइम में अमेजन ने debit card emi को बंद कर लिया है।
यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, मैंने यहाँ पे अमेज़न कस्टमर केयर से बात की जब मेरी ईएमआई यहाँ पे नहीं हो रही थी debit card पर, तो मैंने अपनी पूरी जो प्रॉब्लम है वो बताई। तो उन्होंने कहा कि अभी के टाइम में अमेज़न पर लगभग किसी प्रोडक्ट पर debit card emi की जो facility है वो अवेलेबल नहीं है, चाहे आप बैंक से एलिजिबल सो होते, बट यहाँ पे आपको अभी के टाइम में ईएमआई पर जो facility है प्रोडक्ट की वो नहीं दी जा रही है। Debit card emi की facility अभी के टाइम में अमेज़न नहीं दे रहा है, लेकिन यहाँ पे कोई ऑफ़र आता है, जैसे दिवाली के टाइम में ऑफ़र आ सकता है और कभी भी ऑफ़र आता है तो आपको यहाँ पे debit card emi की facility मिल जाएगी। तो अगर आप debit card से ऑनलाइन प्रोडक्ट परचेज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको थोड़ा वेट करना होगा, क्योंकि जब Amazon debit card emi की facility शुरू करेगा तो आपके सामने यहाँ पे नोटिफिकेशन आ जाएगा आपके मोबाइल में, तब आप आसानी से debit card पर ईएमआई ले सकते हैं। तो गाइस उम्मीद है आपको ये वीडियो थोड़ा हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, Share करें अपने दोस्तों के साथ में।